हेलो my dear ones, आज इस वीडियो में बात करने वाली हूँ मैं एक ऐसे केस के बारे में जिस लड़के को इरेक्टाइल डिसफंक्शन की भी प्रॉब्लम थी, बहुत anxiety और डिप्रेशन और तरह तरह के रिलेशनशिप इश्यूज़ भी रहते थे। अपने ही फैमिली मेम्बर्स के साथ बहुत सारे ऐसे इमोशनल इश्यूज़ रहते थे जिसकी वजह से आए दिन किसी न किसी से झगड़ा हो जाता था। बाहर भी लोगों से ज़्यादा बनती नहीं थी, घर में भी सबसे बॉन्डिंग इश्यूज़ रहते थे, उसकी वजह से उसका करियर, हेल्थ सब कुछ डिस्टर्ब हो गया था। तो इस केस को हम समझेंगे क्योंकि हर केस हमें बहुत कुछ सिखाता है। दूसरों के जीवन से हम सीख सकते हैं कि उन्होंने जो गलतियां की हैं हमें उन गलतियों को करने से बचना है, और जिस तरीके से उन्होंने अपने प्रयास की शक्ति से, हिम्मत से अपनी ज़िंदगी को बेहतर किया है, तो उससे भी हम सीख लेकर ये विश्वास जगा सकते हैं कि हम भी ठीक हो सकते हैं। तो समझते हैं, अभी 27 साल का एक लड़का है जिसको अभी मैंने बताया आपको तमाम इश्यूज़ हैं। हुआ क्या कि जब ये छोटा था, 6 साल का, तो इसका कज़न जो कि उस वक्त 16 साल का था, अब 10 साल बड़ा कज़न, अब वो टीनेजर था और ये 6 साल का छोटा बच्चा था। लेकिन उसने इतना अकल नहीं लड़ाई कि एक 6 साल के छोटे से मासूम बच्चे के साथ ये सब हरकतें करनी चाहिए या नहीं करनी चाहिए। तो वो उनके घर आया हुआ था और उसने क्या किया, रात को उस छोटे बच्चे के साथ सेक्सुअल एक्टिविटीज़ करने की कोशिश की। अब वो छोटा बच्चा था, उसे कुछ पता नहीं। अब लेकिन उसको बार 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 इस तरीके की एक्टिविटीज़ में इन्वॉल्व करना, कभी लालच देना, कभी डराना, इस तरीके से वो उनके यहाँ 10-12 दिन के लिए रुकने के लिए आया था और उसने हर रोज़ उसके साथ इस तरीके की सेक्सुअल हरकतें करी। अब छोटा बच्चा था, समझ नहीं पाया, लेकिन इस चीज़ में इन्वॉल्व होता चला गया उसके साथ। अब वो तो चला गया रहकर उनके घर से, लेकिन इसके साथ क्या हुआ कि इसको इस तरीके की हरकतों की एक आदत पड़ गई। तो उसने बताया कि जब कोई इस तरीके से कज़न तो चला गया था, कोई और होता नहीं था कि जिसके साथ इस तरीके की छेड़खानी कर सके, तो बच्चा अपने आप ही इस तरीके से सेल्फ प्लेजर एक्टिविटी में इन्वॉल्व होने लगा। अब छोटा सा 6 साल का बच्चा, उसको तो क्या ही तो समझ होगी इन सब चीज़ों की, लेकिन कुछ एक अनयूजुअल सी, एक अलग सी फीलिंग, जिसको वो बता रहा कि मैं 6 साल की उम्र में समझ भी नहीं पाता था कि ये फीलिंग्स क्या हैं, कि बस मुझे ऐसा फील होता था कि अपने अंडरवेयर में हाथ डालो और इस तरीके से कुछ एक्टिविटी करो और थोड़ा अलग सा लगता है। इस तरीके से करते करते वो 6 साल की उम्र से शुरू होता होता उसने अपनी टीनेजर पूरी और ये सब चीज़ें, फिर उसको मतलब जैसे जैसे बड़ा होता रहा इस तरफ उसका और रुझान होता रहा। मतलब वो कहीं ना कहीं कुछ ना कुछ ऐसा सोर्स ढूंढता था कि जहाँ पर उसको, तो उसने बताया कि बचपन में भी जैसे अपनी क्लास में भी होती थी तो किसी लड़की के हिप को टच कर देना या इस तरीके से ऐसे पिंच कर देना, जिसकी वजह से उसको कई बार डांट भी पड़ती थी, पिटाई भी होती थी।
कि उसकी कई बार कुछ बच्चों ने कंप्लेंट भी कर दी कि हमारे साथ ऐसी हरकत करता है, लेकिन वो सब शैतानियों के रूप में कभी डांट पड़ गई, कभी समझा दिया, इस तरीके से होता रहा। लेकिन अंदर अंदर उसका इस तरफ से इंटरेस्ट बढ़ता जा रहा था और उसने इतना मास्टरबेट किया, इतना ज़्यादा एक्सेस में, मतलब ऐसे हर रोज़ का एक हो गया था, दिन में कई बार दो बार भी इस तरीके से वो करता रहता था, दो से तीन बार इस तरीके से, मतलब रोज़ उसके लिए एक ऐसा कि एक हैबिचुअल वो हो गया था इस चीज़ का। तो करते करते काफ़ी लंबे समय तक ये सब चीज़ें चलती रही। अब वो चलती नहीं, आप कोई भी चीज़ अति में करोगे तो फिर उसके तो साइड इफ़ेक्ट्स भी आएंगे, क्योंकि एक तो इतनी छोटी सी एज में इन सब चीज़ों में इंट्रोड्यूस कर दिया गया, ऊपर से फिर अति में जैसे जैसे बड़ा होता रहा ये सब चीज़ें करता रहा, तो वो चाहे कुछ ऐसे मैगजीन्स पढ़ना हो या फिर इस तरीके की कोई क्लिपिंग्स देखना हो, ये सब चीज़ें मतलब उसके लिए नॉर्मल होती चली गई जैसे जैसे उसकी एज बढ़ती चली गई। और इसके साइड इफ़ेक्ट उसकी हेल्थ पर आने लगे, जैसे कि उसका वेट रिड्यूस होने लगा, आंखों के नीचे बहुत ज़्यादा काले गड्ढे आने लग गए, उसको लक्षण आए कि उसको भूख कम लगने लगी इस तरीके से, और रात को नींद ही नहीं आती थी जब तक वो मास्टरबेट नहीं कर लेता था। तो इस तरीके से उसके साथ ये सब प्रॉब्लम आने लगी। धीरे धीरे उसका पढ़ाई से और चीज़ों से इंटरेस्ट कम होने लगा। घर वालों ने भी इसके सारे इतने सारे चेंजेस देखकर जब उसको थोड़ा सा टफ हैंडलिंग की, कई बार उसके फादर ने उसको बहुत डांटा, दो चार थप्पड़ भी लगाए, तो उस सब चक्करों में वो थोड़ा एग्रेसिवली बिहेव करता था, तो घर वालों से भी बॉन्डिंग ख़राब होनी शुरू हो गई। मतलब उसका पढ़ाई लिखाई भी सारी ख़राब होनी शुरू हो गई, हेल्थ भी उसकी ख़राब होती जा रही थी, उसका फैमिली मेम्बर से भी बॉन्डिंग सब बिल्कुल ख़राब होती जा रही थी। बहुत anxiety, बहुत डिप्रेशन था, बहुत ही ज़्यादा एंग्शियस फील करने लगा था, छोटी छोटी बातों पर anxiety फील करने लगा था। उसने बताया कि जैसे वो कभी रूम में अपना मास्टरबेट कर रहा होता था तो कोई आ जाता था तो उससे बहुत गुस्सा आता था कि उस टाइम पर वो एक तरीके से ऑब्सेसिव वे में इस तरीके से कर रहा होता था कि कोई भी आ जाए तो डिस्टर्बेंस बर्दाश्त नहीं एकदम से, तो चीखना चिल्लाना उस सब से उसको लक्षण आने लगे, उसको anxiety फील होने लगी कि हर समय हार्ट बीट बढ़ी सी, घबराहट घबराहट सी महसूस होने लगी। लेकिन मास्टरबेशन की हैबिट को वो इन सब चीज़ों से कनेक्ट नहीं कर पा रहा था कि ये सब चीज़ें जो एक्स्ट्रा, मतलब मैं बहुत ही एक्सेसिव वे में ये सब चीज़ें कर रहा हूँ, इसके रिजल्ट के थ्रू मुझे ये सारे सिम्टम्स आ रहे हैं। उसको लग रहा था कि ये तो मतलब नॉर्मल एक प्लेजरेबल एक्टिविटी है। और कई बार तो ऐसा होता था कि उसको प्लेजर भी नहीं आ रहा होता था, एक कंपल्सिव सी उसकी एक वो बन गई थी कि उसको रात को सोने से पहले करना है तो ही नींद आएगी। इस तरीके से करते करते जब इतने सालों तक आप करते हैं तो धीरे धीरे उसको के साथ क्या होने लग गया कि उसकी जो इरेक्शन था उसमें गिरावट आने लग गई, उतना इरेक्ट नहीं होता था उस, और उसको फिर तरह तरह के डाउट्स आने लग गए कि ये क्या हो गया है। फिर आजकल तो बहुत वो है ना कि लिया और कुछ भी इस तरीके से आप सर्च करने लग जाते हो, तो सर्च करते हो तो बहुत सारी इन्फॉर्मेशन आपके पास आ जाती है जो कि बहुत ही कंफ्यूजिंग होती है। ऐसे उसके साथ हुआ।
कि उसने इन्फॉर्मेशन देखी कि बहुत ज़्यादा मास्टरबेट करने के ये साइड इफ़ेक्ट्स हैं, ऐसा हो जाता है, फिर आप इम्पोटेंट हो जाते हो, इरेक्शन की प्रॉब्लम आती है, आपको इरेक्टाइल डिसफंक्शन हो जाता है, प्रीमेच्योर इजैकुलेशन हो जाता है, आपकी मैरिड लाइफ ऐसी हो जाती है, ये वो, इस तरीके से तमाम उसने इन्फॉर्मेशन इस तरीके से उसके दिमाग में भर गई। और कन्फ्यूजन, anxiety पहले से शुरू हो गई थी और anxiety बढ़ गई। उससे एकदम से उसकी जब anxiety बढ़ती गई तो क्या होगा कि जब आप इतना anxiety में हो तो फिर आपको कैसे अच्छा इरेक्शन आएगा, क्योंकि आपकी इस सब चीज़ों का माइंड से बहुत ज़्यादा डीप कनेक्शन है। तो बहुत ज़्यादा एंग्शियस रहने की वजह से अब उसको इरेक्शन उतना नहीं आता था, तो उसकी और anxiety बढ़ने लगी इस बात से, और तरह तरह के वो चीज़ें जो इन्फॉर्मेशन ली थी वो दिमाग में बिलीफ सेट होने लग गई कि शायद मैंने पास्ट में इतना सब कुछ ये किया है, इसकी वजह से मेरी लाइफ ख़राब हो गई है, अब मैं अपनी सेक्सुअल एबिलिटीज़ खो चुका हूँ और मैं अब जो है ना अच्छे से सेक्स नहीं कर पाऊँगा, मेरी शादीशुदा लाइफ नहीं चलेगी, आगे मेरे बच्चे नहीं होंगे। वो पूरा सा पूरा जो नेगेटिव थॉट्स की चेन हो जाती है, वो सब चीज़ें इस तरीके से उसके दिमाग में घूमने लग गई। अब जब ये सारी थॉट्स घूमती हैं और इन्फॉर्मेशन आप बार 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 सिमिलर अपने दिमाग में भरते रहते हो, और इस तरीके से anxiety की वजह से जो आपकी बॉडी रिस्पॉन्ड नहीं कर रही होती है अच्छे से, क्योंकि अगर आपके दिमाग में इतनी नेगेटिव एंग्शियस थॉट्स चल रही हैं तो आपकी बॉडी कैसे प्रिपेयर होगी, नहीं होगी। तो वो उसको एक एविडेंस लगने लगा कि सच में ऐसा हो गया कि मुझे ऐसे इरेक्टाइल डिसफंक्शन की प्रॉब्लम हो गई। तो अब वो चीज़ मतलब प्रूफ एज एविडेंस उसके सामने आ रही थी। तो उसने फिर डॉक्टर से भी कंसल्ट किया, तो डॉक्टर्स ने हालांकि उसको बहुत समझाया कि ऐसा नहीं है, बस ये आपकी एक साइकोलॉजिकल कंडीशन है और आप ना ऐसे बहुत सोच रहे हो इसलिए, अदरवाइज ऐसा कुछ नहीं होता। काफ़ी डॉक्टर्स ने उसको बोला कि नहीं चलो आपने काफ़ी मास्टरबेट भी कर लिया है, लेकिन इसका मतलब ऐसा नहीं है कि आप अपनी सेक्सुअल परफॉर्मेंस एबिलिटी खो चुके हो, सब ठीक हो जाएगा, लाइफस्टाइल सुधारो, रूटीन, क्योंकि उसका लाइफस्टाइल वगैरह भी बहुत ख़राब था, ना कोई एक्सरसाइज, ना हेल्दी डाइट, इतना गुस्सा करना, ना कोई उसका गोल लाइफ का, कुछ भी नहीं था ऐसा। तो सबने समझाया। वो मुझसे मिलने से पहले आठ दस डॉक्टर से ऑलरेडी मिल चुका था, अलग अलग जगह कंसल्टेशन ले चुका था। तो सबने बोला कि भाई आपकी बायोलॉजिकल सारी फाइंडिंग्स बिल्कुल नॉर्मल है, वैसे हमने चेक कर लिया है आपको अच्छी तरीके से, ऐसी कोई प्रॉब्लम तो लग नहीं रही है, बाकी ये आपका एक साइकोलॉजिकल कंडीशन बहुत लग रही है, आप बेटर है किसी साइकोलॉजिस्ट से कंसल्ट करो, उनसे बात करो, थोड़ा सा आप समझो, थोड़ा अपने अंदर चेंजेस करोगे तो सब ठीक हो जाएगा। तो इस तरीके से मल्टीपल डॉक्टर्स को विजिट करने के बाद फिर ये केस मेरे पास आया था। तो जब पता चला तो ये सब चीज़ें जो छः साल की उम्र से शुरू हुई थी और इतने लंबे समय तक लगातार आप चल रहे हैं, और फिर ऊपर से वहम दिमाग में घुस गया और उस वहम की वजह से इतने सारे मल्टीपल डॉक्टर्स से कंसल्टेशन लिया आपने, लेकिन वो anxiety कंट्रोल नहीं हो रही थी क्योंकि उसको यही लग रहा था कि नहीं कोई डॉक्टर मुझे समझ नहीं रहा है, ये कैसे एक साइकोलॉजिकल प्रॉब्लम हो सकती है, कैसे anxiety की वजह से ऐसा हो सकता है कि मेरा पेनिस इरेक्ट ना हो, ये वो, इस तरीके से उसको तमाम कन्फ्यूजन हो रहे थे। तो मुझे भी उसको समझाने में ये टाइम लग गया, क्योंकि उसको ये था नहीं आप आप प्रूफ करो कैसे कैसे कि ये साइकोलॉजी से कैसे कनेक्शन है। तो उसको पूरा सिस्टम समझाया पूरा अच्छे से साइंटिफिक वे में और कैसे कैसे इफेक्ट आता है। तो वो तब जाकर उसको समझ में आने लगा कि भाई इतने सारे डॉक्टर्स प्रीवियसली मैं इतने लोगों से कंसल्ट कर चुका हूँ, सब यही बोले, तो इन लोगों की बात मानने के अलावा मेरे पास कोई ऑप्शन नहीं है, तो मरता क्या ना करता, तो कोई ऑप्शन नहीं था उसके पास। तो उसको फिर प्रिपेयर किया गया कि भाई अगर आपको देखिए ठीक होना है तो विश्वास तो करना ही पड़ेगा, बिना विश्वास के ठीक नहीं हो सकते, और जैसा जैसा बताया जाएगा आपको वैसा वैसा फॉलो भी करना पड़ेगा। तो फिर बताया उनको कि भाई अपनी लाइफस्टाइल इतना ख़राब है, आपको चेंज कीजिए, एक्सरसाइजेस कीजिए, और कुछ समय के लिए ये जो अर्ज आपके अंदर आती है कि ऐसे करें, लेकिन फिर वो जो फियर की वजह से आपको रिएक्शन नहीं आ पा रहा है, उसको ईजी वे में लो आप। इस तरह से नहीं कि थॉट्स की चेन आगे चलकर कि मेरी शादी और बच्चे तक आप पहुंच गए कि सब मेरी ज़िंदगी ख़राब हो गई, आपको बिल्कुल अपना भविष्य अंधकार में दिख रहा है। थोड़ा समझो, इस चीज़ को एक्सेप्ट करो कि मैं पास्ट में मैंने बहुत ज़्यादा ये सब चीज़ों को एक लिमिट से बाहर कर लिया। लिमिट में हर चीज़ ठीक है, लेकिन लिमिट से बाहर कर लिया और अब मेरे अंदर फियर आ गया है। वो फियर, वो anxiety जो मेरे गलत लाइफस्टाइल की वजह से, कुछ गलत आदतों की वजह से इस तरीके से हो गई है, ये उसका परिणाम है सिर्फ। तो अब मुझे अगर इसको चेंज करना है तो मुझे सब कुछ रिवर्स करने के लिए बहुत कुछ ठीक ठीक भी करनी होगी, बहुत सारी अपनी आदतें, अपना रूटीन, लाइफस्टाइल, सब चीज़ें ठीक करनी होगी, थॉट प्रोसेस ठीक करना होगा, अपने अंदर से इस फियर को रिलीज़ करना होगा। तो इस सब उसमें टाइम लगता है, तो पेशेंस आपको रखना ही पड़ेगा और आपको रेगुलर अच्छी हेल्दी प्रैक्टिसेस में रहना होगा। हेल्दी कोपिंग मैकेनिज्म जो होते हैं वो करने हैं, तो उनको अपनी थॉट्स को डिस्प्यूट करना, एविडेंस बेस्ड चेकिंग करना, अफर्मेशंस, मेडिटेशंस कराए, बहुत चीज़ें कराई, तो उससे बहुत फ़ायदा हो रहा था, सब कुछ अच्छे से बहुत रिकवर होता। लेकिन वो दिमाग में जो एक वहम का बीज डल गया था, एक जो डर डल गया था, वो बिना हिप्नोथेरेपी के निकल नहीं रहा था। फिर उसको हिप्नोटाइज कर करके उसके अंदर के वो फियर को, जो इन्फॉर्मेशन अंदर डाली थी, उस सबसे वो प्रोसेस हो के जो ऑटोमेटिक थॉट्स जनरेट हो रहे थे, जो फियर वाली फीलिंग हो रही थी, उस सबको धीरे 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 रिलीज़ कराया गया। और उस चीज़ में सबकॉन्शियस माइंड को जब मैसेजेस दिए गए कि भाई इस फियर को छोड़कर आप रियलिस्टिक वे में क्या करना है, उस तरफ अपनी एनर्जी लगानी है। तो जब आप हिप्नोसिस में इस तरीके के सजेशंस देते हो और किसी का फियर रिलीज़ कराते हो, उसको एक्सेप्टेंस दिलाते हो, उसको रेडी करते हो अपनी लाइफ को और बेटर करने के लिए, तो प्रोसेस बहुत फास्ट हो जाता है, क्योंकि हिप्नोथेरेपी में डायरेक्टली आप पर्सन के सबकॉन्शियस माइंड से डील कर रहे होते हो। बाकी सारी थेरेपीज़ में आप कॉन्शियस माइंड से डील कर रहे होते हो, तो थोड़ा सा कॉन्शियस माइंड को किसी भी चीज़ को प्रोसेस करने में टाइम लगता है।
तो वहाँ पर खैर कलेक्टिवली ये सारे एफर्ट्स के बाद जो है ना धीरे धीरे उसको ये सब चीज़ों से बाहर लाया गया। फियर जब छूटा, उससे जो रिलेटेड जो anxiety थी, जो लो मूड रहता था और बिल्कुल ये कॉन्फिडेंस चला गया था और फ्यूचर एकदम डार्क में दिखाई दे रहा था, और इसकी भी तलब उठती थी अंदर से, क्योंकि अभी इतने सालों से कोई कर रहा है ये सब चीज़ें, तो उसकी तो अंदर से ना फिर डिमांड आती है ना। सो वो भी धीरे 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 सब जब आप हेल्दी प्रैक्टिस में जाते हो तो वो भी नॉर्मल रेंज में आने लग जाती है कि भाई ऐसा नहीं है कि आपको बंद करना है, अब आप इस चीज़ से वंचित हो गए हो कि आप कभी मास्टरबेट नहीं कर पाओगे, अपनी सेक्सुअल लाइफ को एंजॉय नहीं कर पाओगे। आप सब कर पाओगे, ये भी कर पाओगे, लेकिन आप कुछ दिनों तक तो जैसे कहते हैं ना एक चोट लग गई है, घाव लग गया है आपको, तो अब आप उस घाव को बार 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 छेड़े जाओगे। अरे पहले उसको हील होने दो, है ना, तभी तो अपने हाथ का इस्तेमाल कर पाओगे ना आप। तो अगर आप अभी यहाँ पर घाव है और इस हाथ से बहुत कुछ भी इस तरीके का करते रहोगे मेहनत का काम, तो ये हील नहीं हो पाएगा अच्छे से। पहले इसको हील होने दो, फिर उसके बाद आराम से करना। तो ऐसे ही उसको बताया गया कि भाई आप पहले हील हो जाओ एक बार अच्छी तरीके से। जब हील हो जाओगे तो फिर नॉर्मल रेंज में अपनी सेक्सुअल लाइफ का जो भी पार्ट है आपका, सेल्फ प्लीजिंग एक्टिविटी या फिर सेक्स, सब कुछ एंजॉय करना है, ये भी लाइफ का एक नॉर्मल पार्ट है। लेकिन अभी पेशेंस, अभी नहीं छेड़ो इस चीज़ के पीछे मत पड़ो। सो, वो सब चीज़ें करके अब क्या होता है कि जब कोई भी इस तरीके की हीलिंग जर्नी में होता है ना, तो दस तरीके की बातें घूमती हैं। तो किसी ने बताया कि ब्रह्मचार्य का पालन कर लो, किसी ने बोला ये आप अंगूठी पहन लो, किसी ने बोला ये धागा बनवा लो, किसी ने बोला तुम पर ये ग्रह आ गई है, किसी ने बोला कुछ करवा दिया गया है। ऐसी भी चीज़ें बीच में हैंडल करनी पड़ जाती हैं कि बीच में अब पता चला आज आपका सेशन शेड्यूल है, सामने वाला बंदा बता रहा है कि मैडम मैंने ये अंगूठी पहन ली है, मैडम मैंने धागा बांध दिया, अब इससे ठीक हो जाएगा। अरे बाबा रे, ये धागा और अंगूठियाँ कैसे ठीक कर देंगे उससे। अच्छा बोला कि चलो कर लो, ठीक है, सो देखते हैं कि इससे ठीक होता है नहीं होता है। तो वो ठीक कहाँ होता है उससे, धागे अंगूठियों से कुछ भी नहीं होता, और आपका टाइम ही वेस्ट हो जाता है, आप अपना समय गंवा देते हो। तो वही इस केस में भी बीच में दिक्कत आई कि एक बार पता नहीं कहाँ से दाग अंगूठी कहाँ से आश्वासन ले आए, उस चक्कर में ये विश्वास कि अब तो मैं जादू से ठीक हो जाऊंगा, और अपने दो सेशंस बीच में वेस्ट करने के बाद समझ में आया कि ये कुछ नहीं होता इस सब चीज़ों से, होगा तो ठीक वैसे ही जैसे मैडम बता रही हैं। आप बताइए, तो ये भी दिक्कतें आती हैं। तो ये मैं एक्सपीरियंसेस आपसे इसलिए शेयर करती हूँ क्योंकि ये किसी एक किस पर्सन की प्रॉब्लम नहीं है, ये ना जाने कितने लोगों के साथ होता है। लेकिन कुछ तो खुद ही समझ जाते हैं जब कुछ धागा अंगूठी काम नहीं कर रहे होते हैं, और कुछ लोगों को धीरे धीरे इस चीज़ को समझाना पड़ता है कि भाई ठीक है, एक्सपेरिमेंटल मोड पर डालो, let's see कि हो रहा है नहीं हो रहा है। तो नहीं होता, जो चीज़ जिस तरीके से होनी है वो उसी तरीके से होगी है। आप विश्वास के तौर पे कुछ पहन लेते हो, हमें उससे कोई एतराज़ नहीं है, पहने रहो, लेकिन आप ये सोचो कि इस धागे में इतनी ताकत है कि धागा हो जाएगा तो ऐसे ठीक हो जाएगा, तो बस कहने ही क्या है।
अब खुद देखिए ना, तो मैंने उनको एक एग्जाम्पल दिया था, आपको भी बताती हूँ। अब श्री कृष्ण जिनको लोग मानते हैं कि वो आ, मतलब जन्म लेने से पहले ही भगवान थे और अवतार थे वो, ठीक है। अब अर्जुन फंस गया युद्ध के मैदान में, तो वो तो भगवान थे और रिश्ता भी था अर्जुन से, है ना। सो जो आ, आपको पता ही है कि जो श्री कृष्ण की बहन थी उनका विवाह अर्जुन से हुआ था। दूसरी बात यह है कि आप ये देखिए कि उनके दोस्त भी थे, है ना सब, और वो खुद भी भगवान थे। उन्होंने एक बार भी नहीं बोला कि अच्छा मैं तेरे सर पे हाथ रख देता हूँ, तू युद्ध जीत जाएगा, ला मैं तुझे ये विद्या दे देता हूँ, धागा पहना देता हूँ, ये कर देता हूँ, कुछ भी नहीं। उन्होंने क्या किया, उसका माइंड ही प्रिपेयर किया कि भाई अपने एफर्ट से उठ खड़ा हो, ये जो तू इतना टाइम इतना anxiety डिप्रेशन के लक्षण फील कर रहे हैं, इसको छोड़ो और अपने कर्म के लिए उठो। कर्म तो करना ही पड़ेगा, युद्ध तो करना ही पड़ेगा, क्योंकि वो समय की मांग है। तो उसकी सारी काउंसलिंग जो थी वहाँ पर उस टाइम पर, वो जो काउंसलिंग सेशन चल रहा था जिसको हम भगवत गीता के रूप में जो उनकी कॉन्वर्सेशन जानते हैं, तो उसमें कहीं पर भी किसी भी आश्रय आश्वासन की कोई भी इस तरीके की एश्योरेंस की बात नहीं की उन्होंने। उन्होंने बस यही कहा कि अपने अंतर मन पर भरोसा करो और अपने कर्म करो। तो आ, मैंने जब उनको एग्जाम्पल दिया इस लड़के को, तो समझ में आया ये बात कि यार हमने तो कभी पढ़ा ही नहीं। अब यही तो हमारा दुर्भाग्य है ना कि हमारे पास इतनी अच्छी शिक्षाएं भी हैं, लेकिन उसको हम कभी पढ़ते ही नहीं हैं, समझते ही नहीं हैं, जानते ही नहीं हैं। तो खैर कहते हैं ना अंत भला तो सब भला। तो वो जो सब जो दिमाग में घुसा था बीच में कूड़ा कि मैंने अंगूठी पहन लिया, धागा बांध लिया तो अभी ठीक हो जाएगा, नहीं, प्रयास से, और वही हुआ। हमारे को चौदह महीने की मेहनत के बाद ये सक्सेस मिली कि अभी सब कुछ अंदर के केमिस्ट्री रीसेट हो चुकी है, कोई anxiety नहीं, कोई डिप्रेशन वाली फीलिंग नहीं, घर वालों से बॉन्डिंग भी सुधर गई इस बीच में। और वो जो प्रॉब्लम आ रही थी कि इरेक्शन नहीं आ रहा था या आ रहा था तो बहुत ही जल्दी इजैकुलेट हो जाते थे, वो सब प्रॉब्लम्स भी ठीक हो गई। और समझ में आ गया, अच्छी बात है कि भाई हमारी साइकी का कितना इंपॉर्टेंट रोल है। अगर हमारे यहाँ से शांत नहीं है, यहाँ पे गड़बड़ी है, तो बॉडी प्रिपेयर नहीं करेगी अपने आप को किसी भी सेक्सुअल एक्ट के लिए। तो वो चीज़ें भी समझ में आ गई जो शुरू में बहुत कनेक्शन था, ऐसे कैसे हो सकता है कि मेरी anxiety की वजह से, मेरे दिमाग, मेरे फियर की वजह से ऐसा कैसे हो सकता है, वो सारे क्वेश्चंस भी खत्म हो गए, शांत भी हो गए और नॉर्मल लाइफ। और वो जो तमाम फियर्स थे कि मेरी मैरिड लाइफ नहीं चल पाएगी, डाइवोर्स हो जाएगा, बच्चे नहीं होंगे, ये वो सब सब खत्म, बिल्कुल बिल्कुल नॉर्मल हैप्पी लाइफ। तो कोई भी पर्सन कितनी भी पास्ट में गलतियाँ की हो, कुछ भी ऐसा हुआ हो, आपकी लाइफ में कितना भी मैस फैला हुआ हो, सब कुछ ठीक हो जाएगा अगर आपको अपने ऊपर भरोसा है, आप जिससे भी कंसल्ट करो उस पर भरोसा करते हैं, पेशेंस रखते हैं और अपने एफर्ट्स डालकर पूरे पेशेंस के साथ अपनी हीलिंग जर्नी को कंप्लीट करते हैं, तो आप हंड्रेड परसेंट ठीक हो जाते हैं।
सो, हमने क्या सीखा इस केस से कि भाई एक तो घर में कोई भी रिश्ते रिश्तेदार आए, ठीक है ना, और कोई भी छोटा बच्चा हो तो एकदम ब्लाइंड ट्रस्ट के साथ उस पर छोड़ नहीं देना चाहिए और देखना भी चाहिए कि बच्चे की कुछ हरकतें, हाव भाव कुछ बदल रहे हैं, क्योंकि इसने बताया था कि जब ये सब चीज़ें होती थी तो बीच बीच में पेरेंट्स को कुछ कुछ डाउट होता था, लेकिन वो लाइटली ले लेते थे शैतानी। जैसे स्कूल से कंप्लेंट ही आ रही थी कि वो किसी के भी हिप पर इस तरीके से चूटी काट लेता है या ऐसे टच करके जाता है, तो ये सब बातें ध्यान में देने वाली बातें होती हैं, है ना। इनको ऐसे लाइटली शैतानी के नाम पर नहीं ऐसे इग्नोर किया जा सकता। या इतना एग्रेशन बढ़ रहा था, इतनी anxiety बढ़ रही थी, बॉन्डिंग इश्यूज, तो शुरू में किसी ने ध्यान ही नहीं दिया, कभी कंसल्ट ही नहीं किया, कुछ भी इस तरीके से बच्चे से बैठकर बात ही नहीं करी कि इतना सारा चेंजेस क्यों आ रहे हैं। तो एक तो यह है कि हमें अपने क्लोज वंस पर इस तरीके का ध्यान देना चाहिए, कुछ भी ऐसे चेंजेस लगे तो नोटिस करना चाहिए। दूसरा, हर चीज़ की एक लिमिट होती है, ऐसा नहीं है कि कोई भी चीज़ लिमिट से बाहर करोगे और उसका कोई इफेक्ट नहीं आएगा, हर चीज़ एक सीमा में करनी चाहिए। तो अच्छे से अच्छी चीज़ भी अगर आप लिमिट से बाहर कर देते हो तो उसके भी दुष्परिणाम सामने आते हैं। तीसरा, हमने क्या सीखा कि हमें कभी भी डिनायल मोड में नहीं रहना चाहिए, कभी भी उल्टी सीधी इन्फॉर्मेशन इधर उधर से इकट्ठी नहीं करनी चाहिए, गूगल यूट्यूब से, अनरिलायबल सोर्सेज से बिल्कुल भी इकट्ठी नहीं करनी चाहिए, वो हमारी प्रॉब्लम को और बढ़ा देते हैं। हमें केवल प्रोफेशनल लोगों से, क्वालिफाइड लोगों से ही बात करनी चाहिए। चौथा, फैमिली का सपोर्ट बहुत इंपॉर्टेंट होता है। जब आप समझ जाओ तो आपको एक तो विश्वास करना पड़ता है जिससे आप कंसल्ट कर रहे हो, और फैमिली का सपोर्ट बहुत ज़रूरी होता है। और फिर और सबसे जो इम्पोर्टेंट सीख है वो ये है कि विश्वास करना कि जो चीज़ हमारी गलतियों से बिगड़ी है, हमारे प्रयासों से वो सुधर भी जाएगी। तो ये सब कुछ हमने इससे सीख लिया है। जिस तरीके से इसकी पूरी ज़िंदगी बदल गई है उस तरह से आपकी भी बदल जाएगी। बस खुद पर भरोसा करो, किसी की मदद लेने की ज़रूरत है तो ज़रूर लो, और ज़िंदगी में वापस से बाउंस बैक करो, मज़ा आ जाएगा ज़िंदगी जीने का। मैं मिलूंगी नेक्स्ट वीडियो में, आप अपना खास ख्याल रखिएगा।